नवजात शिशु को गोद में लेने की खुशी की कोई सीमा नहीं होती। शिशु का जन्म एक पेचीदा और जटिल प्रक्रिया है, जो तब शुरू होती है जब जाइगोट दरार से गुजरता है और ब्लास्टोसिस्ट में विकसित होता है, एक खोखली गेंद जिसमें ट्रोफोब्लास्ट, एक आंतरिक कोशिका द्रव्यमान और ब्लास्टोसेले नामक गुहा होती है। जैसे ही ट्रोफोब्लास्ट बाहर की ओर बढ़ता है और गर्भाशय की एंडोमेट्रियल परत में प्रवेश करता है, विकासशील भ्रूण के साथ ब्लास्टोसिस्ट गर्भाशय में प्रत्यारोपित हो जाता है और गर्भावस्था शुरू हो जाती है। आरोपण के बाद ट्रोफोब्लास्ट और बढ़ता है, जिसके कारण ब्लास्टोसिस्ट गर्भाशय की कोशिकाओं में धंस जाता है और ढक जाता है। जैसे ही ब्लास्टोसिस्ट गर्भाशय में और नीचे जाता है, ट्रोफोब्लास्ट पर उंगली जैसे उभार दिखाई देने लगते हैं, जिन्हें कोरियोनिक विली कहा जाता है। जैसे जैसे कोरियोनिक विली आगे बढ़ते हैं, वे गर्भाशय के ऊतकों के साथ जुड़कर प्लेसेंटा का निर्माण करते हैं, जो विकासशील भ्रूण और मातृ शरीर के बीच एक संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई है। दिलचस्प बात यह है कि जब प्लेसेंटा बनना शुरू होता है तो आंतरिक कोशिका द्रव्यमान नीचे की ओर बढ़ता है और विभेदित होकर एक भ्रूणीय डिस्क बनाता है, जिसमें तीन रोगाणु परतें, बाहरी एक्टोडर्म, मध्य मेसोडर्म और आंतरिक एंडोडर्म शामिल होती हैं। रोगाणु परत शब्द इंगित करता है कि प्रत्येक परत ऊतकों को जन्म देती है। उदाहरण के लिए एक्टोडर्म तंत्रिका तंत्र और त्वचा को जन्म देता है, जबकि मेसोडर्म मांसपेशियों और हृदय और गुर्दे जैसे अंगों में विकसित होता है, जबकि एंडोडर्म संपूर्ण पाचन तंत्र को जन्म देता है। क्या आप जानते हैं कि तीन रोगाणु परतों के अलावा भ्रूणीय डिस्क में कुछ कोशिकाएं भी होती हैं, जिन्हें स्टेम कोशिकाएं कहा जाता है, जो मानव शरीर में मौजूद सभी ऊतकों और अंगों को जन्म देने की क्षमता रखती हैं।